हरिद्वार पुलिस ने बुजर्ग महिला की निर्मा महत्या की गुथी 48 घंटे के अंदर ही सुझा ली है। पुलिस ने पता लगाया कि बुजर्ग महिला की हत्या उसके घर पोताई करने वाले शफ्स नहीं की है। आरोपी ने पहले महिला के घर में चोरी की, जब उसकी चो को पता चला कि सुनीता एक वेक्टी के रिक्षे में बैट कर कहीं गई थी। पुलिस ने उस वेक्टी का पता लगाकर उसे सक्ती से पूछताच की। उस वेक्टी ने अपना सारा गुना कबूल कर लिया। दरसल इस वेक्टी का नाम नसीम है और ये मेला के घर पे पुताई का काम करता था। इसकी दोरान उसने मेला की घर से जोल्डी और पैसे चुरा लिये। जिसकी बनक मेला को लग गई उसने इससे पूशा भी लेकिन इसने बहाना बना दिया। और मन गणंत कहानी रच्टी को कहा कि एक बाबा हैं जो आपकी ज्यल्डी और पैसे के बारे में बता सकते हैं। मेला इस पर विश्वास करके इसके साथ बाबा से मिन्ले आटो में बैठ कर चली गई। राष्टे में इसने महिला को नहर में धक्का दे लिया। इससे महिला की मौत हो गई। और इसने आरूपी के घर से चोरी का सामान बरामत कर लिया। कोटवाली में दो दिन पूर जो आट तरीकोव सुनीता देवी हैं 65 साल की करीव की उमर है और पीट बजार में रहती इनकी गुमशुद्गी इनके बेटे दौरा लिखाई गए ती जो गुड़वाव में कार रहे थे और इस गुमशुद्गी लिखाने लिखाने वहां सा कि आली जो हमारी स्याइउ की टीम है इनके दौरा पहले हमने पूरी संभावी द्रास्ते पर गई होंगी उसमें रिक्षा से जाते वह दिखी वहां पर और व्यक्ति दिखा साथ में तो चुकि इस व्यक्ति के पहचान उससे में नहीं हुई थी तो कहीं नहीं संदिक्ता प फूटेज के दार पर इस रिक्षा चालक को भी ट्रेसाओट कि उससे पता चला कि उसने बुजुर्ब महिला और व्यक्ति को जो है पत्री रोपुल के पास चोड़ा था और इससे घटना में लगा कि कहीं नहीं की बात है और उसमें वसीन नाम के जो पूस्ताच के लिए ज जिसका शक सुनीता देवी जी को उनके पर हो गया था और जिसके बारे मुंगा कहना था कि अगर नहीं बताएगा तो पुलिस में शिकायद करेंगे इस घटना को बचने के लिए उसने एक कहानी रची की अक्ट्वल चोर के बारे में और किसने चुराई आपके जोलरी इसक इसके बाद जब उसके घर की तलाशी ली गई तो उसमें पुरानी जोलरी जो मिली है और जो पहन के गई थी वो भी बरामत हो गई है मध्यप्रदेश की महिलाओं के आर्थिक सशक्ति करण के उद्धिश से समवेधन शिल मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चौहान द्वारा मुख्यमंत्री लारली बहना योजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपए दिये जाएंगे ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में पहुँचाई जाएगे योजना की प्रत्रिया बहसरल और निशुलक है योजना से जुड़ने के लिए बहनों को कहीं भटकने के आवश्यक्ता भी नहीं है दस जून को पहली किस्त बहनों के खाते में आजाएगी एक हजार रुपएया की पहली किस्त योजना से जुड़ी अधिक जानकारी हेलप लाइन नमबर 0755 2700800 एवं वेबसाइट cmlarleybahena.mp.gov.in पर ब्राप्त की जा सकती है वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए ज़रूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक बिश्लेशक हम करते हैं सब्ते का अनवेशा दखल नियूज आपके हक्त में आप देख रहे हैं दखल नियूज